ये फोटो एक ऐसे बदकिस्मत हाथी के पैरों की है जिसने क्रूरता देखी है वो भी पूरे 50 सालों तक और जब इस हाथी को अजाद कराया गया तो सच में उस हाथी की आखों में आसू बहने लगे आज की ये सची घटना कहीं और की नहीं बल्कि हमारे भारत की ही है जहाँ पर एक राजू नाम के हाथी को 50 सालों की कैद भरी जिंदगी से आधी रात को एक रेस्क्यू ओपरेशन करके बचाया गया राजू का जन्म कहा हुआ ये तो आज सक कोई नहीं बता पाया लेकिन राजू की किसमत शुरू से ही खराब थी उसके पैदा होते ही किसी ने उसे चुरा कर बेच दिया और इसके बाद ये बेचने का सिलसिला रुका नहीं हर दो साल बाद राजू का मालिक बदलने लगा लोगों ने राजू को एक जानवर ना समझ कर पैसे कमाने की मशीन बना लिया और अंत में उसे उत्तर परदेश के एक गाउं में लाकर एक आदमी को बेच दिया बदकिस्मती से राजू का नया मालिक नशे का आदी था शुरुआत में आदमी ने राजू को परेटन सलो पर ले जाने का फैसला किया लोग राजू का खेल देखते उस पर सवारी करते और इसके बदले जो राजू को मिलता वो जानकर आप रोने लग जाएंगे उसका मालिक राजू को सुबह से शाम तक नचवाने के बाद उसे खाना खिलाने के नाम पर सड़कों पर खुला छोड़ देता और सड़क पर पड़ा हर तरह का कच्रा चाहे वो प्लास्टिक ही क्यों ना हो वो सब राजू का खाना बनने लगा लेकिन समय बीतने के साथ राजू को सही खाना ना मिलने से राजू बूरी तरह से बिमार रहने लगा जिससे उसके मालिक ने उसे अपने घर के पीछे बांधने का निश्चे किया राजू को नुकीली चैनों से बांध कर छोड़ दिया गया आप चायद विश्वास ना करें पर राजू ने पास दशक यानि की 50 सालों तक अपने मालिक का जुल्म सहा उसका मालिक नशे का आदी था और जब उसका मन होता वो राजू को बूरी तरहे मारने लगता लेकिन राजू बेजुबान होने के कारण कुछ भी बोलने में सक्षम नहीं था आप अगर ध्यान से देखें तो आपको राजू के टांगों पर उस चेन के निशान भी दिखेंगे जो पिछले 50 सालों से उसके पैरों पर बंदी थी लेकिन 2014 में भारत की एक वाइल लाइफ चैरिटी को राजू पर हो रहे अत्याचारों की खबर लगी राजू का रेस्क्यू करने का प्लैन बनाने में ही टीम को पुरा एक साल लग गया 2013 की जुलाई में जब राजू के हालात लोगों के सामने आए तो कोई ऐसा नहीं था जिसे रोना ना आया हूँ राजू को खुले में दिन और रात रखा गया और दिन के समय उसका मालिक राजू के नाम पर लोगों से पैसे मागने लगा राजू की हालत देखकर कोई भी समझ सकता था कि उसे पूरा खाना नहीं दिया जाता और आसपास घूमने आये लोग उसे थोड़ा बहुत खाना देने लगे राजू के नाखून हद से ज़्यादा बड़े हो चुके थे क्योंकि उसके मालिक ने राजू के नाखूनों को कभी काटा ही नहीं था जिसकी वज़े से राजू के पैरों में कई जगें चोट भी लगी 2013 में रेस्क्यू टीम ने रेस्क्यू करने के लिए कोट से ओर्डर मंगवाए लेकिन ओर्डर आने में पूरा एक साल लग गया और 2014 में ओर्डर आते ही श्रीकार्तिक सत्या नारायन की अगुआई में इस रेस्क्यू को अंजाम दिया गया रेस्क्यू करने से पहले टीम ने दो दिन तक राजू पर नजर रखी मामले की गंबीरता को देखते हुए जल्द से जल्द रेस्क्यू करने का प्लैन मनाया गया राजू के इर्दगिर्द बंदी चैनो को काटना बेहद मुश्किल काम था क्योंकि जरा सी चैन हिलते ही राजू के जक्मों में बे इंतहा दर्द होता था इसके बाद राजू को एक लंबे समय के बाद चैनो से खोला गया पर राजू कुद खड़े होने की हिम्मत में नहीं था लेकिन फिर भी राजू को हिम्मत करके खड़ा किया गया और वहीं उसे पेट भरके खाना और पानी पिलाया गया आप शायद विश्वास ना करें पर खाना खाते ही राजू रोने लग गया और वहां खड़े सारे लोग भी अपनी आखों के आसू नहीं रोक पाए इसके बाद कुछ दिन राजू को एक अस्पताल में रखा गया और जब राजू स्वस्थ हुआ तो उसे खुले जंगलों में छोड़ दिया गया दोस्तों जानवर बेजुबन है तो क्या हुआ दिल उनके भी बास है दर्द उनको भी होता है ये बात हम सभी को समझनी चाहिए और हमें ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे किसी बेजुबन की आखों में हमारी वज़े से दर्द हो दोस्तों ये वीडियो का पार्ट 4 था अगर आपको पार्ट 5 चाहिए हो तो कमेंट में जरूर लिखें और पार्ट 1,2,3 तीनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में है पहले वो भी जरूर देख ले ऐसी ही इंट्रिस्टिंग वीडियो देखने के लिए मिस्टीरियस दुनिया को अभी सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद